भारतीय महिला रेसलर vinesh phogat ने पेरिस ओलंपिक 2024 में गोल्ड मेडल मैच से पहले ओवरवेट होने की वजह से अयोग्य करार दिए जाने के बाद इस फैसले को लेकर सीएएस में अपील की थी। अब उनकी अपील को स्वीकार कर लिया गया है। भारतीय महिला रेसलर एथलीट vinesh phogat को पेरिस ओलंपिक 2024 में 50 kilogram freestyle gold medal match से ठीक पहले तय वजन सीमा से 100 ग्राम वजन अधिक होने की वजह से उन्हें अयोग्य करार दे दिया गया था। इस फैसले के बाद जहां भारतीय ओलंपिक संघ ने कड़ी आपत्ति दर्ज कराई थी तो वही विनेश भी काफी निराश हुई। vinesh phogat ने इस फैसले को लेकर court of arbitration for sports CAS appeal की थी कि उन्हें कम से कम सिल्वर मेडल दिया जाए, जिस पर अब सीएसए ने उनकी अपील को स्वीकार कर लिया है। हालांकि इस पर आखिरी फैसला आना अभी बाकी है। ऐसे में उम्मीद जताई जा रही है कि उन्हें ओलंपिक मेडल मिल सकता है। भारतीय पहलवान vinesh phogat की अपील पर फैसला अब 13 अगस्त यानी मंगलवार को सुनाएगा। मामले पर फैसला पहले शनिवार की शाम को ही आना था। यूनाइटेड वर्ल्ड रेसलिंग बनाम अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति के मामले पर फैसला लिए जाने के लिए समय सीमा एक दिन बढ़ाकर 11 अगस्त 2024 शाम 6 बजे तक कर दी है। मामले पर विस्तार से फैसला बाद में जारी किया जाएगा। आईओए के सूत्र के अनुसार फैसला 13 अगस्त को ही सार्वजनिक किया जाएगा। मामले की सुनवाई शुक्रवार को समाप्त हुई, जिसमें कैस ने विनेश की अपील स्वीकार कर ली थी। विनेश ने की पूरी कोशिश। पेरिस ओलंपिक 2024 में vinesh phogat ने जब गोल्ड मेडल मैच के लिए अपनी जगह को पक्का किया था, तब वह भारत की पहली महिला रेसलर बन गई थीं जो ओलंपिक के इतिहास में किसी भी किलोग्राम कैटेगरी का फाइनल मुकाबला खेलने जा रही थी। लेकिन मेडल मैच की सुबह जब उनका वजन मापा गया तो वह तय सीमा से 100 ग्राम अधिक था। ऐसी स्थिति में विनेश को मुकाबले के लिए अयोग्य करार दे दिया गया था। विनेश ने अपने वजन को कम करने के लिए मुकाबले से एक रात पहले जॉगिंग, साइकिलिंग करने के साथ अपने बाल और नाखून तक काटे, लेकिन फिर भी वह सिर्फ 100 ग्राम वजन अधिक होने की वजह से चूक गईं। vinesh phogat ने कर दिया अपने संन्यास का ऐलान। vinesh phogat डिस्क्वालीफाई होने के बाद जहां काफी निराश थी तो वहीं उन्होंने 8 अगस्त की सुबह कुश्ती से अपने संन्यास का भी ऐलान कर दिया। विनेश ने रेसलिंग में कॉमनवेल्थ से लेकर एशियन गेम्स में पदक जीते हैं। वहीं उन्हें भारत सरकार की तरफ से साल 2016 में जहां अर्जुन पुरस्कार मिला था तो साल 2020 में विनेश को मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार भी मिला था। उनका संन्यास लेना पूरे देश के लिए एक बड़ा झटका रहा। हालांकि अब उम्मीद लगाई जा रही है कि सीएसए का फैसला विनेश के हित में आए और उन्हें मेडल मिल जाए। ऐसा होता है तो यह पूरे भारत के लिए गर्व का पल होगा।